एफएम गोल्ड सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्स पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम Kisan Ki Baat. जी हाँ, समय हो गया है Kisan Ki Baat का। हाजिर हूँ मैं आपके साथ आरती जी।
और मैं अश्वनी।
स्वागत करते हैं इस कार्यक्रम में आप सभी का। और साथियों, आप जानते ही हैं ये एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें अगर आप कहीं जिसे आप सुनते हैं तो आपकी जो दिन दोगुनी जो है ना तरक्की वो निश्चित है, क्योंकि हम ऐसी ऐसी जानकारियां लेकर आते हैं जो भी हमारे मित्र जो हैं, किसान मित्र जो खेतीबाड़ी से जुड़े हुए हैं या जो छोटी मोटी बागवानी घर में भी करते हैं ना, उनको ज़रूर इससे फ़ायदा होता है। और आज का कार्यक्रम तो हमारा स्पेशली बहुत बहुत आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, ऐसा मैं कह सकती हूँ। और कार्यक्रम शुरू करने से पहले कुछ कहना चाहती हूँ आपसे कि दुनिया में सबसे कीमती गहना परिश्रम है।
और आरती, जिंदगी में हमारा सबसे अच्छा साथी हमारा आत्मविश्वास है।
बिल्कुल, तो देखिए ये दो चीज़ें जब हमारे पास होंगी ना, यानी कि हम परिश्रम करने से डरेंगे नहीं और आत्मविश्वास भी रखेंगे, तो मतलब कामयाबी जो है ना वो हमारे एकदम पास में आ जाएगी या कहीं हम उसे छू भी लेंगे।
बिल्कुल। और किसान मित्रों, हमें बहुत खुशी है कि जो Kisan Ki Baat कार्यक्रम है वो केवल अब खेती बाड़ी तक सीमित नहीं है। जो शहरों में किचन गार्डन या जो भी अपनी साग सब्जियों में इंटरेस्ट लोग रखते हैं वो भी बहुत इंटरेस्ट के साथ सुनते हैं और जो इतनी भी जानकारियाँ होती है वो उनका लाभ लेते हैं। तो और हमारे जो लिसनर्स हैं ना, उनकी संख्या भी बढ़ रही है। तो ये आपका प्यार है, ये आप बनाए रखें, हमें बहुत खुशी मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है और यही प्रोत्साहन हमें नए नए कार्य करने के लिए उत्साहित करता है। कोशिश हम यही करते हैं कि आपको सही जानकारियां और वो जानकारी जिनसे कि आपको पूरा फायदा पहुंचे वो आप तक पहुंचाते हैं। और आज का कार्यक्रम भी हमारा कुछ ऐसा ही है, इसमें खास जानकारी है आरती।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल अश्विनी, आपने कहा ना नई नई जानकारी आप तक पहुंचाते हैं, नए कार्यक्रम करने के लिए आप उत्साहित हो जाएं। तो एक ऐसा क्षेत्र मतलब जहां हम हमारे जो किसान मित्र हैं कहें या युवा हैं जो सोचते हों कि हम अपना कुछ स्वरोजगार करना चाहते हैं, कुछ शुरू करना चाहते हैं, लेकिन घबरा रहे हैं, लेकिन अगर खेती बाड़ी के साथ साथ कुछ करना चाहें या अलग से कुछ करना चाहें, जो हम अपने Kisan Ki Baat कार्यक्रम में लेकर आते हैं विषय, तो उसमें हम बताते हैं कि आप बहुत कुछ कर सकते हैं।
हाँ। हाँ।
अगर आप मतलब आपको लगता है बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं, आप कम पढ़े लिखे, तब भी आपके लिए बहुत ये कहीं कारगर सिद्ध होगा।
हाँ।
तो बहुत कुछ।
बिल्कुल। और किसान मित्रों, कई बार देखा गया है कि कुछ किसान मित्र है वो नौकरी की तलाश में रहते हैं, काफ़ी लंबा समय बीत जाता है कि नौकरी नहीं मिल पाती है, उसके बाद थोड़ा सा हताश हो जाती है। तो आपको हताश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुछ ऐसे रोज़गार हैं जिनमें कि थोड़े से प्रशिक्षण की ज़रूरत होती है और थोड़े से ही समय और जगह की ज़रूरत होती है और आपको अच्छा मुनाफा रहता है।
जी
तो इसी क्रम में आज हम आपके लिए ख़ास चीज़ें लेकर आए हैं।
जी हाँ बिल्कुल, उन्हीं में से जो बहुत से रोजगार, उनमें से एक रोजगार है जो आप शुरू कर सकते हैं, मधुमक्खी पालन क्षेत्र में रोजगार। इसमें अपार संभावनाएं हैं, बहुत ही इसके अंदर आप अगर इस विषय के बारे में और जानकारी इकट्ठा करना चाहें, आसपास के नज़दीकी केंद्रों से इकट्ठा करें, और भी बहुत कुछ मिलेगा, लेकिन आधे से ज़्यादा समाधान आपका आज के इस कार्यक्रम से हो जाएगा।
जी आरती, और कोशिश तो हमने यही की है कि आधे से ज़्यादा क्या पूरा ही समाधान हो जाए।
जी।
तो आप ये सुनिए और इसका लाभ लीजिए, और अगर इसके बाद भी आपके कोई प्रश्न है तो निरंतर हमारे कार्यक्रम से जुड़े रहिए और अपने सवाल पूछते रहिए।
जी हाँ, तो आइए सुनते हैं मधुमक्खी पालन क्षेत्र में रोजगार की क्या क्या संभावनाएं, इसी विषय पर चर्चा हो रही है। डॉक्टर मनोज कुमार जो कि निदेशक है नेशनल बी बोर्ड कृषि मंत्रालय भारत सरकार में, और उनसे बात कर रहे हैं शिवनंदा लाल जी। आइए सुनते हैं ये चर्चा।
यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं और अगर आपके पास पैसे की कमी है तो बहुत से ऐसे भी व्यवसाय हैं जो आप कम लागत में शुरू कर सकते हैं। उसके लिए आपको ज़्यादा पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए ज़्यादा एरिया की ज़रूरत नहीं है और निश्चित तौर पे उसके लिए आपको जानकारी की ज़रूरत होती है। और ये जानकारी हम आपके लिए लेके आते हैं कि किस तरीके से आप कोई नया कार्य शुरू कर सकते हैं। एक ऐसा व्यवसाय है जिसे हम कहते हैं मधुमक्खी पालन। इसके लिए आपको जागरूक होने की ज़रूरत है और इसको बढ़ावा देने के लिए सरकार भी काफ़ी प्रयास कर रही है। इसकी विस्तार से जानकारी के लिए आज हमारे साथ हैं डॉक्टर मनोज शर्मा जी, जो कि सहायक निदेशक हैं राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन बोर्ड, कृषि मंत्रालय, भारत सरकार में। शर्मा जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले ये जानना चाहूँगा कि जो प्रधानमंत्री जी ने नेशनल हनी मिशन कार्यक्रम की शुरुआत की है, ये क्या है?
किसान भाइयों, national bee keeping honey mission यह भारत सरकार की एक योजना है। इस योजना को माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा उनके विजन के अनुरूप इसको भारत सरकार के कृषि मंत्रालय द्वारा बनाया गया है।
जी।
जिस प्रकार से हम पहले हरित क्रांति, ग्रीन रिवोल्यूशन, श्वेत क्रांति, इसी प्रकार से यह मीठी क्रांति जिसको कि हम स्वीट रिवोल्यूशन के नाम से जानते हैं, ये कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया।
जी।
इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य यह है कि जो हमारे किसान भाई हैं जिनके पास अपनी कोई जमीन नहीं है और वो अपना कोई व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, तो मधुमक्खी पालन एक ऐसा व्यवसाय है जिसमें आपको जमीन की आवश्यकता और दूसरे प्रकार के कंपोनेंट्स हैं उनकी आवश्यकता इसमें नहीं होती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए वैज्ञानिक तरीके से हम किस प्रकार से मधुमक्खी पालन करें, उसी को ध्यान में रखते हुए ये 500 करोड़ रुपए की एक योजना बनाई गई है तीन वर्षों के लिए, national bee keeping and honey mission. इस योजना के अंतर्गत अभी तक जो भी काम किया गया उसमें मुख्य रूप से मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए किया गया, लेकिन इस कार्यक्रम को विशेष रूप से इस प्रकार से संचालित किया गया कि मधुमक्खी पालन करने के बाद यानी कि पोस्ट हार्वेस्ट, इसके बाद में आप इसमें किस प्रकार से आगे कार्य करेंगे, उन उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए इस योजना का गठन किया गया है।
जी जी।
हमने इसमें तीन मुख्य घटक में इस पूरी योजना को बांटा है। नंबर एक, mini mission one.
जी।
Mini mission one का जो मुख्य उद्देश्य है उसमें हम किस प्रकार से किसानों को ट्रेनिंग, यानी कि कैपेसिटी बिल्डिंग बढ़ावा देने के लिए वैज्ञानिक तरीके से उनको किस प्रकार से प्रशिक्षित किया जाए। दूसरा उसमें मुख्य कंपोनेंट है शहद की गुणवत्ता, यानी कि टेस्टिंग कंपोनेंट में ध्यान दिया गया है। इसके साथ साथ जागरूकता, किस प्रकार किसानों में व्यवसाय के प्रति जागरूकता पैदा की जाए, उसके लिए सेमिनार और ट्रेनिंग के प्रोग्राम इस मिनी मिशन वन के अंतर्गत रखे गए हैं। जो दूसरा मिनी मिशन है इसका, वो शहद के उत्पादन को किस प्रकार से हम प्रोसेसिंग करने के लिए इकाई स्थापित करना, उसकी मार्केटिंग ब्रांडिंग करना, उसको किस प्रकार से हम उसमें वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, इस पर मिनी मिशन टू में फोकस रखा गया है इस स्कीम के अंतर्गत। जो मिनी मिशन तीन है, जो भी हमारे किसान भाइयों की समस्याएं हैं, रिसर्च से रिलेटेड है, या इसको हम कैसे आगे वैज्ञानिक तरीके से बढ़ाएं, मार्केट से रिलेटेड हो या मधुमक्खी में कोई रोग से संबंधित हो या मधुमक्खी में कैसे शहद का उत्पादन आगे बढ़ा जाए, इसके वैज्ञानिक शोध के लिए मिनी मिशन तीन रखा गया है।
जी। जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल आपने सही बताया कि अगर हमारे कोई युवा साथी आपकी जो मीठी क्रांति है उससे जुड़ना चाहें तो शुरुआत उन्हें कहाँ से करनी चाहिए?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस मिशन से जुड़ने के लिए क्लस्टर बेस्ड अप्रोच को इस कार्यक्रम में रखा गया है कि किस प्रकार से जो किसान भाई हैं वो एक समूह बनाकर इस कार्यक्रम में राज्य सरकार के माध्यम से जिला स्तर पर जो हमारे जिला उद्यान अधिकारी हैं या जिला कृषि अधिकारी हैं, वो वहां पर इसके नोडल ऑफिसर होते हैं। उनके माध्यम से आप अपनी परियोजना वहां पर जमा कराइए, उसमें जो भी डॉक्यूमेंट कागज लगेंगे वो आप लगाएंगे। उसके बाद में वो आपकी इस परियोजना को राज्य सरकार में, जो कि आपके सचिवालय में राज्य सरकार के सचिव, उनके माध्यम से यह सरकार भारत सरकार के पास आती है, जिसमें कि नेशनल बी बोर्ड इसको एग्जामिन करता है और उसके माध्यम से इसमें एक सब्सिडी प्रदान करता है।
यानी ये तो एक सहायता की बात हो गई कि किस तरीके से राज्य सरकार के साथ मिलकर केंद्र सरकार जो भी हमारे युवा साथी या किसान भाई मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं उनके लिए सहयोग की बात हो गई। लेकिन अगर कोई युवा इसको एक जीरो स्तर से शुरू करना चाहे तो वो किस तरीके से कर सकता है?
जो भी हमारे युवा इसमें जुड़ना चाहते हैं, मेरी सबसे पहले उनको ये सलाह है कि ये जो मधुमक्खी पालन है, इसके लिए सबसे पहले आप इसमें हमारा एक प्रशिक्षण कार्यक्रम है सात दिवसीय, उस प्रशिक्षण के माध्यम से आप इसमें जुड़ सकते हैं। यह प्रशिक्षण आपको जो हमारे कृषि विश्वविद्यालय हैं, आईसीआर की जो यूनिवर्सिटीज हैं, उनके माध्यम से, कृषि विज्ञान केंद्र जो कि पूरे देश में हर जिले में है, उनके माध्यम से समय समय पर इस प्रकार के जो प्रशिक्षण हैं वो निकलते रहते हैं। हमारे युवा भाई इस स्वरोजगार से जुड़ना चाहते हैं, वो सबसे पहले इसमें प्रशिक्षण लेना बहुत ही आवश्यक है। तो इसके लिए आप दूसरे जो हमारी कुछ रजिस्टर्ड सोसाइटीज हैं जो कि काफी प्रशिक्षित हैं, काफी दिनों से इसमें हनी बी में काम कर रही हैं, उनके माध्यम से भी आप प्रशिक्षण ले सकते हैं। इसके लिए भारत सरकार द्वारा उनको समय समय पर अनुदान दिया जाता है।
तो डॉक्टर साहब, जब हमारे कोई भी युवा मधुमक्खी पालन का कार्य शुरू करेंगे तो उसके लिए क्या समय और स्थान का भी ध्यान रखा जाता है कि किस समय शुरू करें और कौन सा स्थान उनके लिए उपयुक्त होता है?
इसके लिए आपको बताना चाहूंगा कि मधुमक्खी पालन में इम्पोर्टेंट है कि वहां पर आप जिस क्षेत्र में भी मधुमक्खी पालन करना चाहते हैं वहां पर फ्लोरा यानी कि फूल की क्या स्थिति है।
जी।
क्योंकि जो भी मधु बनेगा, जो भी शहद उत्पन्न होगा, वो आपके जो भी वहां पर लोकल फ्लोरा बोलते हैं उस वैज्ञानिक भाषा में, उसके ऊपर बहुत ज्यादा आधारित होता है। सबसे पहले आपको उस स्थान का चयन करना होगा जहां पर कि फल, फूल या दूसरे प्रकार के जो वनस्पति या फसलें होंगी, वहां पर आपको इसको स्टार्ट करना होगा।
तो डॉक्टर साहब, जैसे इस समय गर्मी का मौसम है तो क्या गर्मियों में मधुमक्खी पालन पे कुछ प्रभाव पड़ता है? किस तरीके से हमारे किसान भाई इसको प्रबंधन करें?
इसके लिए सबसे पहले यह है कि जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो मधुमक्खी जो हैं वो ठीक तरीके से सरवाइव नहीं करती हैं। तो उसके लिए जो मधुमक्खी पालक हैं वो अपने मधु के डब्बों को ऐसे स्थान पर ले जाते हैं जहां पर कि तापक्रम कम होता है और वहां पर उस समय फूल और उससे संबंधित जो वनस्पतियां हैं वहां पर जहां पर अधिक से अधिक होती हैं। तो गर्मी के दौरान जो भी हमारे मधुमक्खी पालक हैं वो अपने बक्सों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर माइग्रेट बोलते हैं, जिसको माइग्रेशन करते हैं। और जब वहां पर वो दो महीने इसका माइग्रेशन का वो पीरियड पूरा हो जाता है, जब तापक्रम थोड़ा इधर कम हो जाता है, तो फिर वो अपने बक्सों को मूल स्थान पर ले आते हैं।
तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मधुमक्खी जो होती हैं उसमें कई तरीके की होती हैं, रानी अलग होती है, शहद इकट्ठा करने वाले होते हैं। तो डॉक्टर साहब, ये कौन कौन सी मधुमक्खियाँ होती हैं तो ज़्यादातर इसमें कार्य करते हैं?
इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें जो मुख्य रूप से एपिस मेलीफेरा जो कि मैदानी क्षेत्रों के लिए है, वह बहुत ही मुख्य मधुमक्खी है।
जी।
इसके अलावा भी दो तीन प्रजाति इसकी डारसोटा है या दूसरी प्रकार की जो प्रजातियां हैं ये आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं और इनके शहद का जो उत्पादन होता है वो भी ठीक प्रकार से होता है और इसमें बीमारी वगैरह की भी कम संभावनाएं रहती हैं।
डॉक्टर साहब, आपने शहद का जिक्र किया, इसमें कहते हैं कि शहद होता है, मोम होता है, उसके अलावा कुछ रॉयल जेली वगैरह बताते हैं, उसकी भी मांग विदेशों में ज़्यादा रहती है, वो क्या चीज़ होती है?
कार्यक्रम जो हमारा नेशनल bee keeping honey mission है, उसमें इसके साथ साथ शहद के उत्पादन बढ़ाने के साथ साथ जो शहद के दूसरे जो हमारे घटक हैं, जैसे कि इसके बी वैक्स को बढ़ावा देने के लिए, इसमें प्रोपोलिस को बढ़ावा देने के लिए, इस प्रकार से इनको वैल्यू एडिशन करके इन चीजों के माध्यम से हम किसान की जो आय है उसको भी बढ़ावा देने के लिए इस पर कार्य किया जा रहा है। और इसके अवयव हैं जैसे कि बी वैक्स है, बी वैनम है, प्रोपोलिस है, इसको भी बढ़ावा देने के लिए सरकार के द्वारा कार्यक्रम के माध्यम से सहायता प्रदान की जा रही है। तो इससे भी किसान भाई शहद के उत्पादन के साथ साथ जो ये दूसरे प्रकार के उत्पाद हैं शहद से संबंधित, इसके भी लाभ उठा सक अपनी आमदनी को और ज्यादा बढ़ा सकते हैं।
डॉक्टर साहब कहते हैं जब शहद निकालते हैं तो मधुमक्खी काट लेती है, क्या उसका कोई अच्छा या बुरा प्रभाव होता है?
ये ट्रेनिंग इसीलिए दी जाती है कि जो मधुमक्खी से किस प्रकार से आप बर्ताव करें, किस प्रकार से आप उनका रख रखाव कर सकें।
डॉक्टर साहब, क्या मधुमक्खी पालन जो हमारे किसान भाई करते हैं या उनके जो खेत के आसपास कोई फसल लगी हो वहाँ पे अगर बक्से रख दिए जाते हैं तो क्या उनकी फसलों के उत्पादन पर भी इसका प्रभाव पड़ता है?
नहीं नहीं, ये तो आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न किया। ये मधुमक्खी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि जो हमारी फसलें हैं उनके उत्पादन में 20 से 100 गुना तक बहुत सारी फसलें जो अलग अलग फसलें होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा उनके उत्पादन में प्रभाव पड़ता है, क्योंकि ये जो मधुमक्खी हैं ये पोलिनेशन का कार्य करती हैं, जिससे कि हमारे शहद उत्पादन के साथ साथ फसलों की जो उत्पादन क्षमता है उस पर भी इसका बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है।
तो डॉक्टर साहब, इसमें रोजगार के लिए जो हमारे युवा साथी जुड़ना चाहते हैं तो कितनी संभावनाएं हैं?
कृषक भाई हैं जिनके पास अपनी जमीन नहीं है, जिनके पास कोई और व्यवसाय नहीं है, तो वे इस कार्यक्रम के माध्यम से मधुमक्खी पालन से जुड़ सकते हैं। इसके लिए मैं थोड़ा सा आपको जो हमारी योजना है उसमें किस प्रकार से हमारे मधुपालक भाई लाभ ले सकते हैं। जो सबसे बड़ी भ्रांति है कि शहद के अंदर जो मिलावट, ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस पर समय समय पर बहस होती रहती है।
जी,
इसी को ध्यान में रखते हुए इस कार्यक्रम के माध्यम से पूरे देश में भारत सरकार ने 100 मिनी टेस्टिंग लैब स्थापित करने की पूरे देश में एक चेन बनाने की योजना इसमें बनाई है, जिसमें हमको काफी सफलता मिल रही है। इसके साथ साथ पांच रीजनल लैब पूरे देश में उत्तर से दक्षिण तक, जिसमें कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट जो बोर्ड है दुग्ध का आनंद में, दूसरी भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में, तीसरी हॉर्टिकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है बेंगलोर में, वहां पर लैब है, उनकी स्थापना हो चुकी है और 100 लैब पूरे देश में इसका एक जाल बिछाया जा रहा है। जिस इसके साथ साथ भारत सरकार का जो भी मुख्य फोकस है वो क्लस्टर बेस, यानी जो भी आप उत्पादन करेंगे वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, इस प्रकार की अप्रोच है कि आप एक समूह में काम करिए। तो इसके लिए सरकार ने सौ हनी बेस्ड क्लस्टर का पूरे देश में हम लोग निर्माण कर रहे हैं, जिसमें लगभग पचास बन भी चुके हैं। भारत सरकार के अंतर्गत तीन संस्थाएं, जिसमें नेफेड, ट्राइफेड और एनडीडीबी, इनके माध्यम से हम इन समूहों का निर्माण कर रहे हैं और जो भी किसान भाई इन समूह से जुड़ेंगे उनके शहद को ये लोग खरीदेंगे और उसको प्रोसेसिंग करके मार्केटिंग की भी जिम्मेदारी सरकार ने इन्हीं को दी है। हाल में भारत सरकार ने एक मधु क्रांति पोर्टल, जो कि अभी तक हमारे मधुपालकों का कोई एक कहीं भी संकलित डाटा नहीं था, उसको जनरेट करने के लिए एक भारत सरकार ने बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है पिछले साल। जो भी मधुमक्खी पालक इससे जुड़ना चाहते हैं वह एक ऑनलाइन पोर्टल है और हमारी जो भी योजनाएं हैं वह सब नेशनल बी बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। तो मेरा सभी से अनुरोध है कि आप एक बार उस वेबसाइट को जरूर पढ़ें जिससे कि आप कार्य योजना है इसको आप अच्छी प्रकार से समझ सकें।
जी बिल्कुल, हम तो यही कहेंगे हर युवा साथी को जो भी मधुमक्खी पालन का कार्य करना चाहता है या कर रहा है, किसान भाई जो भी इससे जुड़े हुए हैं, निश्चित तौर पे जो आपका मधुमक्खी पालन बोर्ड का पोर्टल है उस पे देखेंगे और खुद भी उस पे अपनी राय और प्रतिक्रिया जरूर देंगे। डॉक्टर मनोज शर्मा जी, आप कार्यक्रम में आए, बहुत अच्छी जानकारी दी। निश्चित तौर पे हमारे युवा साथी किसान भाई इसका फायदा उठाएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो साथियों, अभी आपने सुना मधुमक्खी पालन में रोजगार, इस विषय पर बातचीत चल रही थी। शिवनंदन जी बात कर रहे थे डॉक्टर मनोज कुमार से, जो कि निदेशक है नेशनल बी बोर्ड कृषि मंत्रालय भारत सरकार में।
हाँ, और किसान मित्रों, उम्मीद करते हैं कि आपके सभी सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा। अब आप आसानी से मधुमक्खी पालन का व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। और आरती, अच्छी बात यह है कि सरकार भी इसमें सहायता कर रही है और हमारे किसान भाई अपने साथ साथ जो अन्य भाई हैं उनको भी इसमें शामिल कर सकते हैं, क्योंकि जो शहद बनेगा उसके ट्रांसपोर्टेशन में मैन पावर की ज़रूरत तो पड़ेगी ना।
जी। जी बिल्कुल, तो एक रोजगार की कहीं मीठी सी उड़ान जो है उसकी शुरुआत की जा सकती है।
हाँ, और हमने सुना ये मीठी क्रांति है, तो उम्मीद करेंगे कि हम भी इस मीठी क्रांति में क्यों ना शामिल हों।
जी, मधु क्रांति, जी बिल्कुल, हाँ। और इस मधु क्रांति में क्यों ना वाकई बहुत ज़ोर शोर के साथ इसमें शिरकत की जाए और इसको काफ़ी जो इसका फ़ायदा है वो लिया जाए।
हाँ। बिल्कुल, तो किसान मित्रों, हमारा प्रयास यही रहना चाहिए, जिस तरह से क्लस्टर की बात की गई तो हम अपने ज़िले में जो मधुमक्खी पालन है उसको संयुक्त रूप से शुरू करें और जो भाई शुरू कर चुके हैं वो और को भी प्रोत्साहित करें, इसमें अपने साथ शामिल करें, ताकि हम सशक्त बन सके और हमारी आमदनी बढ़ सके।
जी बिल्कुल। और एक बात और है अश्विनी कि ये जो समय है जब हम सिर्फ मधुमक्खी पालन तो एक हमारा आज का विषय रहा ही है, लेकिन हमारे Kisan Ki Baat में बहुत सारी बातें करते हैं और हमें लगभग खेती से जुड़े हर पक्ष का जो है बहुत ध्यान हमें रहता है कि हमारे जो किसान मित्र हैं ना हर चीज़ पर ध्यान दें ताकि उनकी खेती फलती फूलती रहे, चाहे वो खेती हो, चाहे हमारे पशु हो, चाहे मतलब किसी भी क्षेत्र में हो।
हाँ। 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 बिल्कुल किसान मित्रों, आप इशारा समझ गए होंगे, हम जो हमारा पशुधन है उसके थोड़ी सी देखभाल की बात कर रहे हैं, क्योंकि लू का प्रकोप शुरू हो गया है तो उन्हें भी हमें बचाए रखने की ज़रूरत है।
जी। और बचाने के बहुत से तरीके हैं। आपसे हम वैसे भी अपने कार्यक्रम में बहुत सी बातें करते रहते हैं जिसके माध्यम से आप जान ही चुके होंगे। देखिए, तेज़ गर्मी हम अपना बचाव तो कर लेते हैं, पंखे चला के, कूलर चला के, और कई लोग एसी चला के बहुत तरीके से बचाव कर लेते हैं, लेकिन जो हमारे पशुधन है उनको भी बचाव की ज़रूरत है, तो उनको भरपूर मात्रा में पानी आप ज़रूर दीजिए। पानी उनके आसपास भी छिड़काव करते रहिए ताकि ठंडक बनी रहे।
हाँ।
साथ ही अगर बोरे जो होते हैं उनको गीला करके अगर उनके ऊपर डाल दिया जाए तो उससे भी उनको बड़ी राहत मिलेगी।
हाँ, और कोशिश यही की जानी चाहिए कि जहाँ उनका रहने का स्थान है वो पक्का हो और साफ़ सुथरा रहे। और क्योंकि आरती इन दिनों में हमें जो पानी की ज़रूरत है ना वो करीब 30 से 40% बढ़ जाती है, तो पानी का उचित इंतज़ाम बहुत ज़रूरी है।
जी।
और कोशिश ये करें कि अगर आपके पास पशुशाला नहीं है पूरी तरह से, तो अस्थायी रूप से जो पेड़ हैं, पेड़ की गहरी छाया में आप बना सकते हैं कुछ महीनों के लिए, क्योंकि जब ठंडे में रहेंगे तो पशुओं का भी स्वास्थ्य ठीक रहेगा।
हम्म। जी। जी बिल्कुल।
और एक बात और है जो कि खास ध्यान रखने की है कि अगर जो पशु है उसकी लार ज़्यादा निकल रही है, वो कम खा रहा है, तो इसको नज़रअंदाज ना करें। हो सकता है कि उसको लू लग गई हो, तो नज़दीकी चिकित्सालय जाएं और उसकी जांच कराएं।
जी। जी, तो वो बीमार पड़े उससे पहले उसकी देखभाल करना शुरू कर दें आप, धूप से ज़रूर बचाएं उन्हें। और दूसरी बात, खान पान का बहुत ध्यान रखें, क्योंकि पौष्टिक आहार उनको मिलेगा तो तंदुरुस्त रहेंगे भाई, दूध भी, दुग्ध उत्पादन कहीं बहुत अच्छी मात्रा में होगा।
हाँ। हाँ।
तो बहुत सारे पक्ष हैं, इनका ध्यान रखने के लिए आप ज़रूर अपने साथ साथ अपने पशुओं के जो पशुधन है जो हमारा, उसकी सेहत का भी ध्यान ज़रूर रखें।
और वैसे तो आपको बहुत ज़्यादा अनुभव है, लेकिन बाकी कामकाज में कहीं ना कहीं कोई भूल चूक हो सकती है, तो इसलिए हम आपको याद दिलाते रहते हैं।
जी। साथियों, आप सुन रहे हैं कार्यक्रम Kisan Ki Baat.
और इसी के साथ हमारा
जी हाँ, और हमारा आज का कार्यक्रम जैसे कि हमने कहा, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा।
हाँ।
समाप्त होने का समय हो ही गया है, लेकिन एक बार फिर से याद दिलाते हैं भाई, देखिए समय ऐसा है कि धूप बहुत है, लू बहुत है मौसम में, हाँ जानकारी में आपको बता ही रहे, तो अपना ध्यान भी ज़रूर रखिएगा, साथ ही साथ अपने पशुओं का ध्यान भी ज़रूर रखिएगा।
हाँ, और कोशिश किए कि धूप में ना ही निकले, और निकले तो सर को ढककर निकलें, और कोशिश करें कि पूरे बाजू के कपड़े पहने, और जितने भी आपके काम है धूप के टाइम अगर टाल सके तो टाल दे, सुबह और शाम में करें।
जी बिल्कुल, ज़रूरी हो तो ही घर से बाहर निकले। और फिलहाल के लिए आज के लिए मुझे आरती को दीजिए इजाज़त।
और मुझे अश्विनी को नमस्कार।
नमस्कार।